जिलाक खरिज न्यास संस्थान की शासी परिशत की बैठक में 86 करोड 34 लाक रुपए की विकासकारियों की प्रिस्ताप का अनुमोधन किया गया जिलाकारेले की मंथन सभाकक्ष में यह बैठक कलेक्टर सौरप कुमार की अध्यक्षता में संपन हुई बैठक में संसदिय सचेव और ठकतपुर विधायक रस्मी आशी सींग विधायक बिलहा धरम लाल कौशिक विधायक विलासपुर सेलेश पांडे विधायक मस्तूरी डॉक्टर कृष्ण मूर्ती बांधी विधायक वेलतरा रजनीश सींग सहित साशी परिशत के सदसे और वि शेत्रों के अंतरगत शामिल हैं इन शेत्रों में लोगों को राहत दिलाने और विकासकारियों के लिए 86 करोड 34 लाक रुपए की कारी योजना की प्रिस्ताव का अनमोधन किया गया है इस राशी में खनन प्रस प्रभाविक गाउं में सिक्षा स्वास्त पेजल क्रशी और सड़क निर्माण जैसे महदवुपून सेक्टरों में विकासकारियों की प्रक्रिया की जाई थी बैठक में जिला पंचायत की सीओ जैश्री जीन और डी एम एफ शाखा के प्रभारी नोडल अधिकारी और डिप्टी कालेक्टर महिश शर्मा ने प्रस्तावित कार्य फिसंते लगब की इसी करोड़ के जो प्रस्ताव हैं जो कि प्रात्मिक्ता के तोर पर स्वास्थ के शेत्र में शिक्षा के शेत्र में बलाबाल विकास समाज कल्यार में जो लोग हैं बच्साइव करने के लिए उनको एक रिपकास के लिए और एजिसए युद्धाव के जो शिक्षा, पेजल, स्वास्तिर, रोड, मरम्मत और जो प्राथ्मिक किताब पे जो काम हैं उनको आज श्रीक्रती दी गई है और इससे हमारे विलास्पूर का विकास बहतर हो सकेगा कुछ सुझाओ और भी मैंने अपनियों से जोड़े हैं जिसमें कि बिलास्पूर एक पीएस्सी का हब है कोचिंग का इसमें 25-30,000 बच्चे बिलास्पूर शहर में आते हैं तो उनके लिए एक शेल्टर बनाना चाहिए और शेल्टर उसमें पानी पीने की सुरिदा हो बैटन ट्रीय चाहर हो रहा है इसमें हमारा यह मांत है हम लोग चाहते हैं मैंने मान करखी है तक ताकि वो अगली च्रें का वेट कर सकते हैं जो ट्रेंँ हुप इसके लिए कुछ district mining fund से कुछ help की जानी चाहिए साथ कुछ मरम्मत पानी गिरा है शहर में कुछ रोडों के इस्तितिक हराब है वो उनको मरम्मत करना है स्वामी आधमन नर्सरी इंटर्डूस की गई है तो वो एक अच्छी बात है इसमें हमको हमारे शेत्रों को फाइदा होगा इसमें 15- 20-20 लाक रुपे उनको दिये गए हैं प्राइम वी सेक्षेन को फूरू करने के लिए नर्सरी वाले और साथ ही साथ इसमें शिक्षकों की भर्ती के कांसलर अविरा के इसके लिए पसाद गया है तो अब ही जो है वो पुशिश्की बहुत बच्चारी थे वो अपने ट्यम् एक संभानी विधायक मौदय द्वारा ऐसा बोला गया है तो उनको मैंने आश्वस किया है कि वो जो भी प्रक्रिया होगी जिस प्रक्रिया से उपकरन दिया गया होगा एवं वो जो भी प्रक्रिया होगी जिससे हिद्गराही चैन किया गया वो दोनों की जानकारे उनको प हैं उनको समय समय में चालू करें हम खतम भी करें